Good morning दोस्तों, आज physics का क्वेश्चन आपके सामने। लेसन का नाम है magnetic effect of electric current, यानी विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। ये क्वेश्चन एमसीक्यू लेवल के हैं और ये क्वेश्चन किसी भी बोर्ड एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, या अगर कोई कंपटीशन का आप तैयारी करते हैं, कंपटीशन का एग्जाम देते हैं तो उसके लिए यानी प्रतियोगी परीक्षाओं क्वेश्चन देखते हैं।
के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है।
फर्स्ट क्वेश्चन है, चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक क्या है? तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक, यहाँ से क्वेश्चन लिखते हैं। फर्स्ट का आंसर है, ये आंसर लिख देते हैं। इसका मात्रक ना टेस्ला होता है, ठीक है। और 1 टेस्ला कभी कभी पूछ देता है, 1 टेस्ला होता है 1 न्यूटन पर मीटर पर न्यूटन पर एम्पियर पर मीटर, यानी इसको पढ़ेंगे 1 न्यूटन प्रति एम्पियर प्रति मीटर, ठीक है। तो चुंबकीय क्षेत्र का ऐसा ही मात्रक क्या हुआ, टेस्ला, याद रखना है। सेकेंड क्वेश्चन है, चुंबकीय क्षेत्र में गतिशील आवेश पर लगने वाला बल का व्यंजक लिखें। लगने वाला बल, तो लगने वाला बल F हुआ और F का फॉर्मूला होता है BQV। यहाँ B क्या है, B है चुंबकीय क्षेत्र और Q है आवेश, इसको आवेश बोलते हैं, और V है वेग, चालक की गति। थर्ड क्वेश्चन है, प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति क्या है? याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। प्रत्यावर्ती धारा की जो आवृत्ति होती है, फ्रीक्वेंसी, ये 50 हर्ट्ज होती है, या इसको 50 साइकिल पर सेकेंड भी कहते हैं। तो 50 हर्ट्ज का मतलब हुआ कि 50 से चक्कर पूरा करती है कितने में, 1 सेकेंड में, ठीक है। तो प्रत्यावर्ती धारा 1 सेकेंड में 50 चक्कर पूरा करती है। अगर पूछ ले प्रत्यावर्ती धारा एक के मतलब अपनी दिशा कितने समय बदलती है, तो प्रत्यावर्ती धारा 1/100 सेकेंड में अपनी दिशा बदलती है, याद रखना है, दिशा बदलती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। 4 क्वेश्चन है, चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक क्या होता है? तो चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक वेबर होता है, याद रखना है, Weber, है ना। चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक वेबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 5 नंबर, प्रेरित विद्युत धारा की दिशा किस नियम से ज्ञात होती है? Most important question. तो प्रेरित धारा की दिशा हम लोग फ्लेमिंग के पढ़े होंगे, फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम से। तो फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल है, जो दाएं हाथ का नियम है, उस नियम से हम लोग क्या मालूम करते हैं? प्रेरित विद्युत धारा की दिशा। ठीक है, तो फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम क्या कहता है? यदि हम दाहिने हाथ के तीन उंगली कौन कौन सी है? एक अंगूठा है और ये मध्यमा है और यह तर्जनी है। तो अपने दाएं हाथ की तीन अंगुलियों, अंगूठा, तर्जनी और मध्यमा को अगर हम लंबवत फैलाते हैं तो इस स्थिति में आपका डायग्राम ऐसे बनता है, इस तरीके से। ठीक है, तो ये होती है गति की दिशा और ये होता है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा और ये होती है प्रेरित धारा की दिशा। ठीक है, यानी अंगूठा आपका क्या हुआ? अंगूठा गति की दिशा, चालक की गति की दिशा, और तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, और मध्यमा क्या होती है? प्रेरित विद्युत धारा की दिशा को व्यक्त करती है। तो क्वेश्चन क्या था? प्रेरित विद्युत धारा की दिशा किस नियम से लागू करते हैं, किस नियम से ज्ञात करते हैं? तो फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम से। क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन 6 है, विद्युत मोटर कौन सी ऊर्जा रूपांतरित करता है? यानी आपसे पूछ रहा है विद्युत मोटर में ऊर्जा रूपांतरण किस तरीके से होता है। तो विद्युत मोटर क्या करता है? विद्युत ऊर्जा को किसमें बदलता है? यांत्रिक ऊर्जा में। ये याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं, डायनेमो का कार्य सिद्धांत क्या है? यानी डायनेमो कौन से थ्योरी पे, कौन से सिद्धांत पे काम करता है? तो डायनेमो का कार्य सिद्धांत क्या होता है? विद्युत चुंबकीय प्रेरण। तो इस सिद्धांत पे डायनेमो कार्य करता है, आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 8 है, विद्युत तीव्रता का एसआई मात्रक क्या है? Most important question. तो विद्युत तीव्रता का एसआई मात्रक है वोल्ट पर मीटर होता है, याद रखेंगे। यहां लिखते हैं 8 नंबर क्वेश्चन, विद्युत तीव्रता का एसआई मात्रक वोल्ट होता है, वोल्ट पर मीटर है ना, वोल्ट पर मीटर होता है। और क्वेश्चन नंबर 9 है, अस्थायी चुंबक बनाने के लिए किसका उपयोग होता है? तो इसके लिए इस्पात का यानी कि स्टील का यूज करते हैं। और लास्ट क्वेश्चन है 10 नंबर, कौन सी विद्युत धारा में ट्रांसफार्मर का उपयोग नहीं होता है? याद रखना है डीसी में यानी दिष्ट धारा में आप ट्रांसफार्मर का उपयोग नहीं कर सकते हैं, ठीक है।